नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Sameer Pathshala में। दोस्तों आज की हमारी इस वीडियो में हम एक प्ले को डिस्कस करने वाले हैं जिसका नाम है Justice और जिसे लिखा है John Galsworthy ने। इस प्ले को हम इस वीडियो में दोस्तों कवर कर लेंगे। इस वीडियो में मैं आपको इसके सारे के सारे करेक्टर्स, जो भी इंपॉर्टेंट करेक्टर्स हैं और इसकी समरी को दोस्तों समझाऊंगा। ठीक, पहले जान लेते हैं कि ये प्ले जो है कब पब्लिश हुआ था। ये प्ले दोस्तों 1910 में पब्लिश हुआ था और ये प्ले जो है ये एक कैंपेन का हिस्सा है जो ब्रिटेन में उस समय चल रही थी। वो किस तरह की कैंपेन थी दोस्तों, जब ब्रिटेन के लोग वहां की न्याय व्यवस्था को सुधारने की मांग करते थे। मतलब वहां का जो निर्णय था, न्याय व्यवस्था थी, वो पक्षपात तरीके से काम करती थी। जैसे कि मान लो एक ही क्राइम दो बंदों ने किया और वो क्राइम जो किया है एक अपर क्लास फैमिली से बिलोंग करता है, मतलब अमीर आदमी है, और दूसरा गरीब आदमी है, तो इन दोनों के लिए जो सजा होगी वो अलग-अलग होगी। यदि अमीर आदमी को सजा दी भी जाएगी तो वो बहुत कम या फिर ना नहीं दी जाएगी, ठीक है, और गरीब आदमी को सजा जो है ज्यादा दी, दी जाएगी। तो जो निर्णय होते थे ये पक्षपात तरीके से होते थे। इसी चीज के इंप्रूवमेंट के लिए ब्रिटेन के लोग मांग कर रहे थे। Galsworthy ने ये प्ले उसी के दौरान दोस्तों लिखा है। सबसे पहले मैं आपको इसके करेक्टर्स को दोस्तों समझा देता हूं। इसके जितने भी इंपॉर्टेंट करेक्टर हैं वो सारे के सारे करेक्टर्स मैं आपको वन बाय वन बताऊंगा। सबसे पहला करेक्टर है दोस्तों जेम्स हाउ। ये सोलिसिटर है, मतलब बैरिस्टर है, वकील कह सकते हैं इसको, वकालत करता है ये इंसान। इसी के साथ एक आदमी और है जिसका नाम है वाल्टर हाउ। ये दोनों के दोनों वकील हैं, वकालत करते हैं दोस्तों, काफी लॉ से जुड़े हुए हैं और इनकी एक लॉ फर्म भी है। जो इस कहानी की स्टार्ट होती है वो उस लॉ फर्म से ही होती है। जब मैं आपको समरी समझाऊंगा, बहुत ही डिटेल में समझाऊंगा। अभी आप करेक्टर देख लीजिए कि ये दो करेक्टर्स हैं, दोनों के दोनों एक फर्म के मालिक हैं, वो एक लॉ फर्म है, ये दोनों वकील हैं, ठीक। इसके अलावा इनकी फर्म के अंदर दोस्तों रॉबर्ट कुक्सन नाम का एक सीनियर क्लर्क है, ठीक। रॉबर्ट कुक्सन जो है ये सीनियर क्लर्क है इनकी फर्म में। एक जूनियर क्लर्क है जिसका नाम है दोस्तों डेविस। डेविस जो है इस फर्म के अंदर, इन दोनों की फर्म के अंदर जो है लॉ फर्म के अंदर डेविस एक जूनियर क्लर्क है। इसके अलावा एक और जूनियर क्लर्क है दोस्तों विलियम फाल्डर, ये भी दोस्तों इस फर्म के अंदर जूनियर क्लर्क है, ठीक। पूरी की पूरी कहानी जो है इस विलियम फाल्डर के इर्द गिर्द घूमती रहती है। और दोस्तों इसके अलावा एक करेक्टर है रूथ हनीविल। ये जो है ये है दोस्तों विलियम फाल्डर की बिलव्ड।
ये लड़की जो है रूथ, ये शादीशुदा औरत है और इसके दो बच्चे भी हैं। लेकिन दोस्तों ये फाल्डर जो है ये इससे प्रेम करता है। फाल्डर ये अनमैरिड लड़का है और रूथ जो है ये एक मैरिड लड़की है, इसके दो बच्चे भी हैं। इसमें हमें एक करेक्टर और देखने के लिए मिलेगा जो एक कैशियर है, कैशियर काउली। ठीक है, ये बैंक का नौकर है, ये बैंक में काम करता है दोस्तों। ये कैशियर है जो बैंक में काम करता है। और जब ये एक घपला हो जाता है, इसमें हमें एक करेक्टर देखने के लिए मिलेगा हेक्टर फ्रॉम। ये फाल्डर का वकील है। ये क्या इसका रोल है ये आपको कहानी जब मैं बताऊंगा जब आपको समझ में आएगा। इसमें एक और वकील है दोस्तों जिसका नाम है क्लीवर। ये जो है दोस्तों विपक्ष का वकील, मतलब कि ये फर्म का वकील है जो, जो फाल्डर के विरुद्ध जो है केस लड़ता है। तो दोस्तों शुरू करते हैं आज की हमारी कहानी को, क्योंकि मैं ये सारे इंपॉर्टेंट करेक्टर्स जो हैं आपको समझा चुका हूं। सबसे पहले दोस्तों फर्म, ये एक लॉ फर्म से कहानी शुरू होती है और इस लॉ फर्म के जो मालिक हैं ये दोनों हैं जेम्स हाउ और वॉल्टर हाउ। ये दोनों इस लॉ फर्म के दोस्तों मालिक हैं। इस कहानी की शुरुआत इस लॉ फर्म से ही होती है। दोस्तों इस फर्म के अंदर जितने भी लोग काम करते हैं, जब वो एक बार अपने ऑफिस में एंटर हो जाते हैं उसके बाद किसी भी बाहर के आदमी को उनसे मिलने की परमिशन नहीं होती। ये अगर ऐसा किया जाता है तो ये फर्म के नियमों के खिलाफ है। ठीक, ऐसा चलता रहता है दोस्तों। फर्म के अंदर सारे लोग काम करते हैं और रॉबर्ट कोक्सन जो है दोस्तों ये सीनियर क्लर्क है। एक दिन क्या होता है, एक लड़की यहाँ पर फर्म पर आती है जिसका नाम है रूथ, और ये आकर बात करती है सीनियर क्लर्क से। वो कहती है कि मुझे फाल्डर से मिलना है। किससे मिलना है दोस्तों? रूथ आकर किससे मिलने के लिए कहती है? एक जूनियर क्लर्क फाल्डर से मिलने के लिए कहती है। लेकिन दोस्तों ये रॉबर्ट जो है मिलने के लिए उसे परमिशन नहीं देता, कह देता है कि नहीं, जो ड्यूटी है जब इनकी शिफ्ट ओवर हो जाएगी आप शिफ्ट ओवर होने के बाद मिल लेना। लेकिन ये रूथ जो है इस रॉबर्ट से दोस्तों रिक्वेस्ट करती है कि ये मेरी जिंदगी और मौत का सवाल है, मेरा फाल्डर से मिलना बहुत जरूरी है। जब ये रॉबर्ट ऐसा सुनता है कि ये लड़की बहुत ज्यादा प्रॉब्लम में है तो वो क्या करता है दोस्तों, इस रूथ को मिलने की परमिशन दे देता है। किससे? इस फाल्डर से मिलने की परमिशन दे देता है। अब ये रूथ जाती है दोस्तों इस फाल्डर के पास और कहती है कि मेरे हस्बैंड ने पिछली रात मुझे बहुत मारा है। मारता तो वो मुझे बहुत है हमेशा ही, लेकिन पिछली रात उसने मुझे जान से मारने की कोशिश की है। मैं अब उस आदमी के साथ अब और नहीं रह सकती। मतलब ये लड़की जो है और रूथ, ये एक औरत है जिसके दो बच्चे भी हैं दोस्तों, ये अपने पति के साथ अब नहीं रहना चाहती क्योंकि इसका पति इस पर बहुत ही ज्यादा अत्याचार करता है, दारू पीकर इसे मारता है।
और ये जो रूथ है ये फाल्डर से शादी करना चाहती है अब, ठीक है, और फाल्डर भी इसे प्रेम करता है। फाल्डर इतनी बात सुनने के बाद दोस्तों बहुत ज्यादा परेशान हो जाता है। वो रूथ से कहता है कि तुम जाओ अभी यहां से, लेकिन आज रात को मेरा रेलवे स्टेशन पर इंतजार करना, ठीक है। ये रूथ इतना सुनने के बाद दोस्तों वहां से चली जाती है और जाकर अपने घर पहुंच जाती है। अब फाल्डर भी दोस्तों अपने काम पर लग जाता है। जैसे ही दोस्तों ये रूथ जो है चली जाती है तो इस फर्म के मालिक ये दोनों James How and Walter How आते हैं फर्म के अंदर और आकर एक बैलेंस शीट जो होती है दोस्तों उसे चेक करने लग जाते हैं। जैसे ही ये बैलेंस शीट को चेक करते हैं, इन्हें बैलेंस शीट में कुछ गड़बड़ मिलती है। ये देखते हैं कि इन्होंने पिछले फ्राइडे को एक चेक जो है इशू किया था, उस चेक को किसी ने 9 पाउंड की जगह 90 पाउंड का बना दिया और उसी डेट पर इसे कैश भी करा लिया। तो ये दोनों इस गड़बड़ को पाते हैं। अब दोस्तों इस बात की पुष्टि करने के लिए बुलाया जाता है रॉबर्ट को। अब रॉबर्ट कहता है कि इसके बारे में उसे कोई भी जानकारी नहीं है। इसका शक पहले तो जाता इस पर, लेकिन दोस्तों इस डेविस पर इसका शक इसलिए नहीं जाता क्योंकि ये बिजनेस के काम से कहीं पर बाहर गया हुआ है। इसके बाद दोस्तों इसका शक जाना रॉबर्ट का फाल्डर पर है। वो फाल्डर को बुलाते हैं और उससे इस बारे में पूछते हैं कि क्या तुमने ये चेक में जो गड़बड़ की है, तो फाल्डर दोस्तों इस बात के लिए मना कर देता है, ठीक है। अब ये जेम्स हाउ और वोल्टर हाउ जो है किसने इस गड़बड़ को की है पता लगाने के लिए बैंक के कैशियर काउली को बुलाते हैं कि आओ और पहचानो कि किसने ये गड़बड़ की है। अब ये कैशियर दोस्तों आता है, आकर ये पहचान लेता है किसे, विलियम फाल्डर को पहचान लेता है कि ये बंदा आया था और इसी ने इस चेक को जो है कैश कराया था। जैसे ही दोस्तों ये काउली जो है पहचान लेता है इस फाल्डर को, तो ये फाल्डर अपना जुर्म जो है स्वीकार कर लेता है। वो कहता है कि हाँ ये गड़बड़ मैंने ही की है और आप मुझे माफ कर दें, जितने पैसे का घपला मैंने किया है वो सारे के सारे मैं पैसे लौटाने के लिए आपको तैयार हूं। लेकिन दोस्तों इन दोनों में से जेम्स हाउ जो हैं ये नहीं मानते इस बात को कि अगर तूने ये गलती की है तो हम तुझे सजा दिलाकर रहेंगे। लेकिन दोस्तों ये जो फाल्डर है इनसे बार बार माफी मांग रहा है और इनसे ये भी कह रहा है कि मैंने इस काम को करने के लिए आ, किसी से वादा किया था कि मैं पैसों का अरेंजमेंट कर लूंगा। तो ये पूछते हैं कि वो कौन है, तो ये बताता है रूथ हनीवेल के बारे में कि इसका पति जो है इसको बहुत ज़्यादा मारता है, मैं इससे शादी करना चाहता हूं, मैं इसे शादी करने के लिए अमेरिका ले जाना चाहता था, जिसकी वजह से मुझे पैसों की ज़रूरत है। पिछली रात रूथ के हस्बैंड ने उसे मारने की कोशिश की और वो यहाँ पर आई थी, मुझे पैसों की बहुत ज़्यादा ज़रूरत थी, इसीलिए मैं मुझसे ये गलती हो गई।
मैं अपनी गलती को स्वीकारता हूं और मैं आपके जितने भी पैसे हैं वो वापस लौटा दूंगा। तो दोस्तों इस पे वाल्टर हाउ मान जाते हैं कि ठीक है, तुम हमारे पैसे जो हैं वो हमें लौटा दो और हम तुम्हें कुछ नहीं कहेंगे। लेकिन दोस्तों ये जेम्स हाउ जो हैं ये कानून की रेस्पेक्ट करते हैं पूरी तरह से कि यदि किसी ने गलती की है तो उसे सजा मिलनी ही चाहिए। अब ये जेम्स हाउ क्या करते हैं दोस्तों, पुलिस को बुला लेते हैं और इस और विलियम फाल्डर को क्या करते हैं दोस्तों, पुलिस से गिरफ्तार करवा देते हैं कि इसने 9 पाउंड के चेक को 90 पाउंड का बना दिया और उसे हमारी फर्म के चेक को कैश भी करा लिया, इसलिए इसे गिरफ्तार कर लिया जाए। तो दोस्तों इस विलियम फाल्डर को गिरफ्तार करके जेल में डाल दिया जाता है। अब ये विलियम फाल्डर का एक वकील होता है हेक्टर फ्रॉम। ये किसका वकील है दोस्तों, फाल्डर का वकील है। और ये फर्म का भी दोस्तों एक वकील है, मतलब कह सकते हैं कि जेम्स हाउ और वोल्टर हाउ का भी एक वकील है जिसका नाम है क्लीवर, या हम इसे विपक्ष का वकील भी दोस्तों कह सकते हैं। अब ये दोनों अपने अपने वकील को लेकर कोर्ट में पहुंच जाते हैं। अब अगला सीन जो है दोस्तों, इसके गिरफ्तार होने के बाद, फाल्डर के गिरफ्तार होने के बाद आता है कोर्ट का सीन। सबसे पहले जो फाल्डर का वकील है दोस्तों फ्रोम, ये कहता है कि जो फाल्डर ने ये गलती की है वो भावनाओं में बहकर की है, क्योंकि वो रूथ से प्यार करता है और जो रूथ का हस्बैंड है वो उसे बहुत मारता है। अब ये इस रूथ की हेल्प करना चाहता था और इससे प्यार भी करता है, ये अमेरिका जाकर इससे शादी करना चाहता था। ये सारी की सारी दलीलें जो है दोस्तों फाल्डर का वकील पेश करता रहता है कि इससे ये जो चीजें हुई हैं वो गलती से हुई हैं, इसको प्रूफ करने के लिए मैं कुछ गवाहों को बुलाना चाहूंगा। इसका दोस्तों फ्रोम का सबसे पहला गवाह जो होता है वो होता है रॉबर्ट कॉक्सन। इसको बुलाता है और वो कहता है कि जिस दिन इस चेक की गड़बड़ी पकड़ी गई थी, क्या उस दिन रूथ जो है वो मिलने के लिए आई थी फाल्डर से? तो ये रॉबर्ट बोल देता है कि हाँ, रूथ जो है उस दिन मिलने के लिए आई थी, मैंने उसे मिलने के लिए फाल्डर से मना किया था, लेकिन उसने बहुत ज़्यादा रिक्वेस्ट की कि ये उसकी ज़िंदगी और मौत का सवाल है, इसलिए मैंने उसे मिलने दिया। ठीक है, वकील कह देता है कि ठीक है तुम जाओ। और अब वकील जो है दोस्तों विलियम फाल्डर का वकील अब बुलाता है रूथ हनीवेल को। वो इसे बुलाता है और इससे पूछता है कि क्या फाल्डर ने ये गलती जो की है, जो चेक में इसने घपला किया है, क्या वो तुम्हारे चलते किया है? तो दोस्तों ये जो है रूथ हनीवेल जो फाल्डर की बिलव्ड है वो कह देती है हाँ, फाल्डर मुझसे प्रेम करता है और हम दोनों यहाँ से भागना चाहते थे और अमेरिका जाकर शादी करना चाहते थे, लेकिन फाल्डर के पास पैसे नहीं थे, उसने पैसों का अरेंजमेंट करने के लिए ऐसा किया है, तो इसमें फाल्डर की कोई भी गलती नहीं है। लेकिन दोस्तों जो जज है इस बात को नहीं मानता, अभी उसको दो चीजें और सुननी है कि क्या ये बात सच है, और फिर इसको दलील सुननी है किसकी, विपक्ष के वकील की भी दलील सुननी है। तो दोस्तों विपक्ष का जो वकील है, मतलब कि फर्म का जो वकील है, वो अपने पक्ष को रखता है, कहता है कि जो फाल्डर ने ये गलती की है बड़े ही सोच समझ के की है, कि वो इतना शातिर है कि उसने 9 पाउंड के चेक को 90 पाउंड का बना दिया और उसने सेम डेट को ही दोस्तों वो कैश भी करा लिया। तो ये बिल्कुल सोची समझी साजिश है, इसलिए इस फाल्डर को छोड़ा ना जाए, इसे सख्त से सख्त सजा दी जाए। तो दोस्तों जज ऐसा ही करता है। फाल्डर को क्या होती है दोस्तों, 3 इयर्स की जो है सजा सुना दी जाती है। अब ये फाल्डर जो है जेल में चला जाता है दोस्तों। जेल में इसे एक अगले सेल, अकेले सेल में बंद कर दिया जाता है। सभी जो कैदी हैं उस जेल के अंदर वो किसी रीजन से दोस्तों अलग-अलग बंद हैं। तो फाल्डर जो है वहां पर दुखी रहता है, इसकी तबीयत भी खराब रहने लगती है वहां पर, लेकिन इसके अच्छे चाल चलन की वजह से इसको 2 साल में छोड़ दिया जाता है। इसको सजा जो देता है जज उस टाइम पर, वो देता है 3 साल की, 3 इयर्स की वो सजा देता है, लेकिन फाल्डर के अच्छे चाल चलन की वजह से इसे 2 साल में छोड़ दिया जाता है। लेकिन एक शर्त पर इसे छोड़ा जाता है, कहा जाता है कि तुम्हें पुलिस स्टेशन जाकर टाइम टू टाइम अपनी रिपोर्ट देनी होगी। जेल से छूटने के बाद फाल्डर जो है दोस्तों ढूंढने की कोशिश करता है रूथ हनीवेल को, लेकिन ये इसे ढूंढने में कामयाब नहीं होता। ये जाता है सीधा फाल्डर मिलने के लिए दोस्तों रॉबर्ट से, जो इनकी कंपनी का सीनियर क्लर्क है। वहां पर जाकर बताता है कि फाल्डर को उसके रिश्तेदार जो हैं वो अब कनाडा भेजना चाहते हैं, कनाडा जाकर वो अपनी ज़िंदगी को फिर से स्टार्ट करेगा। लेकिन जाने से पहले दोस्तों वो एक बार मिलना चाहता है किससे, रूथ हनीवेल से वो एक बार मिलना चाहता है। अब इस रूथ को भी पता चल गया है कि फाल्डर जो है जेल से रिहा हो गया है, तो ये एक दरख्वास्त लेकर आती है। ये रूथ जो है इन दोनों मालिकों के पास एक दरख्वास्त लेने आती, आ, लेकर आती है कि फाल्डर ने जो गलती की थी वो मेरे चलते की थी, अब मैं किसी और इंसान के साथ सेटल हो गई हूं, तो आप जो है फाल्डर को फिर से काम पे रख लीजिएगा। तो दोस्तों ये जेम्स हाउ और वाल्टर हाउ अच्छी तरह से जानते हैं कि ये रूथ जो है दूसरे बंदे के साथ सेटल हो गई है। ये कहते हैं कि ठीक है, अगर फाल्डर यहाँ पर काम करना चाहता है और अपने मन में कोई भी ऐसी बात नहीं रखेगा कि उसे हमने सजा दिलाई थी, तो वो बेशक यहाँ पर आकर काम कर सकता है। तो दोस्तों ये रूथ हनीवेल जो है वो अभी इस लॉ फर्म के अंदर ही है और फाल्डर भी यहीं पर है, ये रॉबर्ट के पास है और जो रूथ है ये इन दोनों के पास है, मतलब कि इस फर्म के मालिकों के पास है।
अब दोस्तों इस फाल्डर की मुलाकात जो है इस रूथ से हो जाती है। अब ये दोनों दोस्तों एक दूसरे से बात करने के लिए चले जाते हैं किसी रूम में, पास वाले रूम में ही जाकर ये बात करने लगते हैं। और जैसे ही ये एक दूसरे से बात कर ही रहे हैं तभी एक डिटेक्टिव आता है, एक जासूस आता है, क्योंकि इस फाल्डर ने दोस्तों इसे एक शर्त पर छोड़ा गया था दो साल में कि तुम्हें छोड़ा जा रहा है दो साल के बाद ही, लेकिन तुम्हें अगले एक साल तक पुलिस स्टेशन जाकर अपनी रिपोर्ट देते रहना है। फाल्डर ने दोस्तों ये काम नहीं किया था, इसीलिए इसको पकड़ने के लिए एक जासूस आता है। जासूस आकर मिलता है जेम्स हाउ और वोल्टर हाउ से। वो पूछता है आकर किसके बारे में दोस्तों, फाल्डर के बारे में आकर पूछता है कि क्या यहाँ पर फाल्डर आया था। तो ये दोस्तों दोनों के दोनों जो मालिक हैं उसको सपोर्ट करते हुए, फाल्डर को सपोर्ट करते हुए मना कर देते हैं कि फाल्डर जो है यहाँ पर नहीं आया है। लेकिन जासूस जो है बहुत ही शातिर होता है, उसे पता चल जाता है कि फाल्डर और रूथ हनीवेल ये दोनों एक बराबर वाले रूम में बात कर रहे हैं। तो ये वहीं पर चला जाता है जहां पर ये बात कर रहे होते हैं और फाल्डर को जाकर गिरफ्तार कर लेता है। लेकिन फाल्डर जो है अब जेल नहीं जाना चाहता, वो डिटेक्टिव के हाथ से, जासूस के हाथ से भागना चाहता है। लेकिन वहां पर कोई भागने का इतना खास रास्ता नहीं था। तो जिस कमरे में फाल्डर और रूथ हनीवेल दोनों बात कर रहे थे उस कमरे में एक खिड़की थी, तो वो उस खिड़की से ही ये फाल्डर जो है दोस्तों छलांग लगा देता है। अब ये नीचे आके गिर जाता है और मर जाता है, मतलब इसकी डेथ हो जाती है। तो दोस्तों इसकी डेथ के बाद ये कहानी जो है खत्म हो जाती है। I hope आपको ये समरी दोस्तों समझ में आई होगी। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।